अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। स्टूडेंट आज की शॉर्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने वर्चुअल यूनिवर्सिटी के हैंडआउट्स को VU Book Shop पे ऑर्डर करना है तो आप कैसे कर सकते हैं। बहुत ही आसान मेथड है और शॉर्ट सी वीडियो है, प्लीज़ इसको कंप्लीट सुनिएगा। आपने क्या करना है, आपने V U book shop dot V U dot E D U dot P K पे जाना है। ये देखें, आप इसका एड्रेस दोबारा से देख लें, book shop dot V U dot E D U dot P K. इस पे जाएंगे, आपने साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करके आपने स्टूडेंट पे क्लिक करना है। स्टूडेंट पे क्लिक करके यहाँ पे अपना एलएमएस वाला आईडी और पासवर्ड देंगे, जिस तरह के ये मैं दे रहा हूँ एक स्टूडेंट का, और आपने इसको साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद आपके पास ये विंडो ओपन होगी, तो आपने अपना स्टडी प्रोग्राम चूज़ कर लेना है, जो भी आपका स्टडी प्रोग्राम है। जिस तरह के ये स्टूडेंट है, इसका बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन है, तो मैं बीएस बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे, यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा कि आपने लेक्चर डीवीडीज़ ऑर्डर करनी है, हैंडआउट्स। तो लेक्चर डीवीडीज़ को ऑर्डर ना करिएगा स्टूडेंट, चूँकि लेक्चर अब एलएमएस से सुनना मस्ट है, पहले डीवीडीज़ पे सुन सकते थे, इसलिए आप इस पे पेमेंट ज़ाया ना करिएगा। आपने सिर्फ लेक्चर हैंडआउट्स पे क्लिक करके उसे ऑर्डर नौ पे क्लिक कर देना है। ऑर्डर नौ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये भी आइडिया कि एलएमएस पे आपके ज़्यादा सब्जेक्ट शो हो रहे हैं, जबकि यहाँ पे कम सब्जेक्ट हैं। तो आपने रिमेनिंग जो सब्जेक्ट यहाँ पे शो नहीं हो रहे, तो आप क्या करेंगे, आप शो प्रोडक्ट पे क्लिक कर लेंगे। या फिर अगर इनमें से कोई ऐसा सब्जेक्ट है, ये जो सब्जेक्ट है वो आपका सब्जेक्ट एक्चुअल एलएमएस में नहीं है, तो वो यहाँ से क्रॉस करके यहाँ से सारे कोड हैं, जितने भी सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं वर्चुअल यूनिवर्सिटी में, वो यहाँ पे मेंशन है। आपने इन कोड्स को यहाँ से ऐसे सेलेक्ट करके ऐड करते जाना है। जब आपके सारे सब्जेक्ट ऐड हो जाएं, आप तसल्ली कर लें, उसके बाद आपने चेक ऑर्डर पे क्लिक करना है। चेक ऑर्डर पे क्लिक करके आपने अपना कंप्लीट एड्रेस देना है, वो वाला एड्रेस दे दीजिएगा जिस पे टीसीएस रिसीव हो जाए। अगर आपका वो एड्रेस नहीं है तो आप कैंपस का भी एड्रेस दे सकते हैं। जब यहाँ पे ऑर्डर आएगा तो हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके अलावा अपना नाम, मोबाइल नंबर कंप्लीट देना है। सिटी आप अपना, आपका जो भी सिटी है आप वो सिटी सेलेक्ट करेंगे, बहावलपुर जिस तरह के है, और कंफर्म एड्रेस पे क्लिक करके कंटिन्यू कर देंगे। स्टूडेंट कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आपको वो टोटल डिलीवरी चार्जेस और अमाउंट बता रहा है। जिस तरह के ये ऑर्डर उन्नीस सौ तिरसठ रुपये का है। इस ऑर्डर को अगर आप अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट करें, मतलब कि अगर कोई और सब्जेक्ट ऐड करना चाहते हैं। अदरवाइज ये ऑर्डर अगर कंफर्म है तो आप इन्हें इसको सबमिट ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। सबमिट ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद ये आपसे सारी आपको एक समरी दिखाएगा। उसके बाद आपने ये देखें, ये सारी चीज़ें देखने के बाद आपने प्रिंट ऑर्डर पे क्लिक करना है। प्रिंट ऑर्डर पे क्लिक करने के बाद आपने इसको पीडीएफ में सेव कर लें वोचर को, या फिर आपके पास अगर प्रिंटर अटैच है तो इसे प्रिंट कर लें। तो उसके बाद आपने इसे प्रिंट करके HBL account, HBL bank में पे करवा देना है। और इसकी फिर पेड कॉपी जो है आपने वो यहाँ पे ट्रैक ऑर्डर में जाके, ट्रैक ऑर्डर पे जाके जो भी आपका वो ऑर्डर था, जिस तरह के यहाँ पे दो ऑर्डर हैं, जो भी ऑर्डर था उसके सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे क्लिक करके कंफर्म your payment वाले स्टेटस पे क्लिक करना है। यहाँ पे वो जो वोचर है उसकी आपने जेपीजी फाइल बना के, पिक्चर बना के यहाँ पे वो अपलोड कर देनी है।
अपलोड करने के बाद यहाँ पे बैंक की डिटेल देनी है और उसके बाद उसकी डेट देनी है, पे डेट, और उसे अपडेट कर देना है। तो ये जी आपका ऑर्डर यहाँ से कंफर्म हो जाएगा और विद इन टेन डेज़ के अंदर अंदर आपके एल एम एस, आपके सॉरी हैंडआउट्स आपको रिसीव हो जाएंगे। तो ये जी फुल आपको मैंने मेथड बता दिया है कि आप VU Book Shop से अपने एल एम एस, अपने एल एम एस की आईडी पासवर्ड यूज़ करते हुए ऑर्डर कैसे कर सकते हैं। उम्मीद है ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। अगर आप ये सारी चीज़ें प्रोसेस कर लें, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आए तो आप फिर हमारे कैंपस के व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। Thank you so much.